सुप्रभात बच्चों, आज हम कक्षा छः पलाश हिंदी व्याकरण का पाठ चौदह उपसर्ग शुरू करने जा रहे हैं। बच्चों, सामान्य रूप से शब्द अपने मूल रूप में ही प्रयुक्त होते हैं, लेकिन कुछ शब्द ऐसे होते हैं जिनके आगे या पीछे कुछ शब्दांश लगा दिए जाते हैं तो उससे नए शब्द बन जाते हैं। जो शब्दांश आगे जुड़ते हैं उन्हें उपसर्ग कहते हैं। उपसर्ग लगने से मूल शब्द में एक नया शब्द बनता है और उस शब्द के अर्थ में भी परिवर्तन आ जाता है। जैसे सत्य में यदि अ जोड़ दिया जाए तो शब्द बनेगा असत्य। इस प्रकार यह सत्य का विलोम बन जाएगा, अर्थात इसका उल्टा ही हो जाएगा। इस प्रकार अन्य उपसर्ग भी शब्दों से पहले जुड़ते हैं और उनके अर्थ भी अलग-अलग होते हैं। अब इनकी परिभाषा, ऐसे शब्दांश जो मूल शब्द से पहले जुड़ के उसके अर्थ में परिवर्तन लाते हैं वे उपसर्ग कहलाते हैं। एक ही शब्द में अलग-अलग उपसर्ग लगने पर उसके अर्थ में परिवर्तन हो जाता है। हिंदी में चार प्रकार के उपसर्गों का प्रयोग किया जाता है। संस्कृत के उपसर्ग, हिंदी के उपसर्ग, अरबी फारसी या उर्दू के उपसर्ग। उपसर्ग की तरह प्रयोग किए जाने वाले संस्कृत शब्द। संस्कृत के उपसर्ग। उपसर्ग अन अनावश्यक, अधि अधिपति, अप अपकार, उप उपयोग, परि परिक्रमा, अव अवशेष, कु कुपुत्र, परा पराक्रम, वि विपक्ष, सु सुफल, स सकल, सम संयम, प्रति प्रतिदिन। हिंदी के उपसर्ग। स से सचेत, अन से अनपढ़, उन से उनतीस, भर से भरसक, नी से निकम्मा, पर से परनाना, अध से अधपका, कु से कुपुत्र। उर्दू फारसी के उपसर्ग। खुश खुशमिजाज, बे बेदाग, गैर गैर कानून, ला लाइलाज, हम हमशक्ल, ना नासमझ, कम कम उम्र, बद बदसूरत, हर हर घड़ी। उपसर्ग की तरह प्रयोग किए जाने वाले संस्कृत के शब्द जैसे सह सहगान, अंतर अंतरात्मा, सद सद्गुण सद्भाव, स सपरिवार। अब देखो बच्चों, हमने क्या सीखा। मूल शब्द के प्रारंभ में जुड़ने वाले वे शब्दांश जो उनके अर्थ में परिवर्तन लाते हैं वे उपसर्ग कहलाते हैं। उपसर्ग कभी भी स्वतंत्र रूप से प्रयोग में नहीं लाए जाते। उपसर्ग जो हैं वो शब्दांश होते हैं, शब्द नहीं।